Welcome to new lesson. कल के लेसन में हमने सीखा था कि कैसे आप स्टैंडर्ड फेसबुक पिक्सल अपने वेबसाइट पे इंस्टॉल कर सकते हो, राइट। हमने सीखा था कैसे हम through Google tag manager pixel को अपने वेबसाइट पे इंस्टॉल कर सकते हैं। हमने कल सीखा था standard pixel, right. Standard pixel क्या होता है? जो आपके वेबसाइट के सारे पेजेस को ट्रैक करता है। आपके हर पेज की इंफॉर्मेशन जो आपके वेबसाइट तक पहुंचा रहा है उसको हम कहते हैं स्टैंडर्ड पिक्सल, और वो हमने कल सीखा था। आज के लेसन में हम सीखेंगे इवेंट बेस्ड पिक्सल लगाना, right. Event based pixel, event based pixel कौन सा होता है? अगर आप कोई स्पेसिफिक इवेंट ट्रैक करना चाहते हो, जैसे कि अगर आपकी वेबसाइट पे कोई लीड बने या कोई आप सेल जनरेट करो, ठीक है, तो वो अगर आप अलग से ट्रैक करना चाहते हो then we call it event specific pixel, ठीक है। तो आज के लेसन में हम सीखेंगे इवेंट स्पेसिफिक पिक्सल लगाना। बहुत ही ज्यादा आसान है, तो आप ध्यान से देखना और अपने वेबसाइट पे आप इसे आज लगाना, ठीक। चलो जी स्टार्ट करते हैं। सो, ये मेरी वेबसाइट थी कल, है ना, जहां पे हमने लगाया था पिक्सल। एक बार हम चेक कर लेते हैं कि पिक्सल काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो ये रहा मैं वेबसाइट पे, और यहाँ मैंने ऊपर जो आ रहा है फेसबुक पिक्सल हेल्पर, हमने कल क्रोम एक्सटेंशन इंस्टॉल किया था फेसबुक पिक्सल हेल्पर, और उसके हेल्प से हम ये देख सकते हैं कि इस वेबसाइट पे पिक्सल लगा है कि नहीं लगा। जैसे ही आप इसे क्लिक करोगे you can see कि यहाँ पे पिक्सल लगा हुआ है और आ, सारा डेटा हमारा ट्रैक हो रहा है और फेसबुक के पास जा रहा है, हमारे एड अकाउंट में जा रहा है, और हम सारी चीजों को ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अगर आपको याद हो तो दो तीन लेसन पहले हमने लैंडिंग पेज बनाया था, राइट। ये रहा मेरा लैंडिंग पेज और यहाँ पे पिक्सल लगा है, आप देख सकते हो ये पिक्सल क्या ट्रैक कर रहा है, पेज व्यू। और ये रहा मेरा थैंक यू पेज, ये रहा मेरा थैंक यू पेज। और अगर मैं यहां जाऊं तो आप देख सकते हो ये पेज भी ट्रैक हो रहा है। और क्या ट्रैक हो रहा है, पेज व्यू, मतलब ये पेज किसी ने देखा, दैट इज पेज व्यू। तो फेसबुक के लिए इस पेज में और इस पेज में कोई डिफरेंस नहीं है। क्यों नहीं है? ये भी पेज व्यू ट्रैक हो रहा है और ये भी क्या ट्रैक हो रहा है, पेज व्यू। बट आप बताओ क्या आपके लिए इस पेज में और इस पेज में डिफरेंस है या नहीं है? बिल्कुल डिफरेंस है। ये तो लैंडिंग पेज है जहां कोई भी लैंड हो रहा है, और ये है थैंक यू पेज, मतलब यहां कोई तब आएगा जब वो मेरा वेबसाइट पे आके फॉर्म फिल कर दे, तो उसे हम कहते हैं लीड, है ना। आपके लिए क्या वैल्यूएबल है ज्यादा, एक नॉर्मल विजिट या लीड? जाहिर सी बात है लीड ज्यादा वैल्यूएबल है, राइट। और हम ये ट्रैक करना चाहते हैं, और ये काम हम कर सकते हैं दो तरीके से। पहला इवेंट पिक्सल, जहां हमें इवेंट लेना है और अपने वेबसाइट पे डाल देना है, बहुत ही आसान। दूसरा through custom conversion, right. Suppose करो आप इवेंट पिक्सल नहीं डालना चाहते और इंफॉर्मेशन तभी भी ट्रैक करना चाहते हो, तो आप क्या यूज कर सकते हो, कस्टम कन्वर्जन, ठीक है। पहले हम क्या करते हैं, इवेंट पिक्सल को इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। कैसे करेंगे देखो, आप सिंपल कहां जाओगे, अपने एड अकाउंट में। यहां मैं अपने एड अकाउंट में हूं। देन आप जाओगे यहां एड मैनेजर, देन आप जाओगे यहां पे इवेंट्स मैनेजर, इवेंट्स मैनेजर पे जाओ, ठीक है। और जो मेरा पिक्सल था वो था हंड्रेड डेज कोर्स बाय दीपक, ये वाला था मेरा फेसबुक अकाउंट, है ना। तो इसे क्लिक कर लेते, आ गया, आप देख सकते हो सब सही से काम कर रहा है। अब हमें क्या सेटअप करना है, pixel, event pixel, not normal pixel, we want to setup event pixel, ठीक है। तो देखो यहाँ पे डिटेल्स का ऑप्शन है, क्लिक डिटेल्स, और यहां देखो सेटअप का ऑप्शन है, सेटअप पे जाओ और देखो ऑप्शन क्या आ रहा है, सेटअप न्यू इवेंट्स। पहले क्या आ रहा है, इंस्टॉल पिक्सल, एक बार हम क्लिक करते हैं। ये हम काम कर चुके हैं ऑलरेडी लास्ट क्लास में। अब हमें क्या सेटअप करने है, इवेंट। तो सेटअप पे जाओ और सेटअप न्यू इवेंट्स और manually add event code, use Facebook event setup tool, ये हम सीखेंगे बाद में, अभी हम करेंगे मैनुअली, राइट। तो मैनुअली ऐड इवेंट कोड। अब देखो यहाँ पे बड़े सारे इवेंट आ रहे हैं आपके पास, आ रहे हैं, जैसे व्यू कंटेंट, मतलब किसी ने आपका कंटेंट देखा, एड टू कार्ट, किसी ने प्रोडक्ट ऐड किया कार्ट में, तो वो एक इवेंट फायर हो जाए। ये ज्यादातर जो इवेंट्स हैं ये हैं ई कॉमर्स वाले, जैसे add payment info, initiate checkout, add to cart. तो हम ये भी सीखेंगे ये वाले कैसे कर सकते हो। अभी हमें कौन सा करना है, लीड वाला, राइट, कि हमारा कोई लीड बना। तो अभी देखो क्या है, e commerce and retail, right. इसको आप चेंज करके कोई भी दूसरा ले लो। फॉर एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं अदर बिजनेस कैटेगरी। यहां पे देखो आपको लीड मिल जाएगा, मिल जाएगा लीड, ये रहा, मतलब कोई आपका लीड बना, ठीक है, सपोज आपके वेबसाइट पे कॉन्टेक्ट वाला पेज है, है ना, और जैसे ही आपके कोई कॉन्टेक्ट पेज पे जाए तो आप चाहते हो कि एक इवेंट फायर हो जाए, एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन Facebook के पास आ जाए कि कोई आपके कॉन्टेक्ट पेज पे गया, तो उसके लिए हम कौन सा पिक्सल फायर कर सकते हैं, कॉन्टेक्ट वाला। अभी मैं क्या फायर करना चाहता हूं कि जैसे ही कोई इस पेज पे आए, थैंक यू पेज पे, तो एक लीड का पिक्सल फायर हो जाए कि कोई लीड बना। ठीक है, तो सिंपल काम ये कैसे करना है, आप कहां आओगे, लीड पे। मैं कहां गया हूं, मैं इवेंट पे गया, मैं दोबारा दिखा देता हूं। मैं गया सेटअप और मैं गया सेटअप न्यू इवेंट्स और मैनुअली ऐड इवेंट कोड, और यहां बड़े सारे ऑप्शन है। मैं गया अदर बिजनेस कैटेगरी और देन मैं गया लीड, और ये देखो ये कोई इंफॉर्मेशन आ रही है, आ रही है इंफॉर्मेशन। अब देखो अगर आप इसको कुछ वैल्यू भी देना चाहते हो ना कि जो ये लीड आपकी बन रही है वो उसकी वैल्यू क्या है, सपोज इस लीड की वर्थ है सौ रुपए, तो आप सौ रुपए वैल्यू देना चाहते हो, और करेंसी है सपोज आईएनआर, है ना। अगर आप ये देना चाहते हो तो आप ये वैल्यू भी दे सकते हो, अगर आप नहीं देना चाहते तो आप इसको हटा सकते हो, कोई टेंशन नहीं। ठीक है, तो सिंपल यहां से क्या किया मैंने, कॉपी कॉपी किया। अब ध्यान से देखो, कल जो हमने पिक्सल फायर किया था वो फायर हो रहा था हर पेज पे, हर पेज पे। अभी जो हमने कोड कॉपी किया है वो किस चीज का कोड है, लीड का। ठीक है, अब लीड कोई कब बनेगा, जब वो मेरे थैंक यू पेज पे आएगा। तो ये पिक्सल बताओ क्या मैं इस लैंडिंग पेज पे फायर करूंगा या थैंक यू पेज पे फायर करूंगा? जाहिर सी बात है मैं कहां फायर करूंगा, थैंक यू पेज पे। क्यों थैंक यू पेज पे फायर करूंगा? क्योंकि ये लीड है, और लीड कोई कब बनेगा, जब वो थैंक यू पेज पे आएगा। कोई जस्ट नॉर्मल विजिट कर रहा है तो मेरी लीड नहीं है, राइट। तो ये कब मैं फायर करूंगा, जब वो थैंक यू पेज पे आएगा। तो अब देखो कि अब ये काम आप कैसे कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है। तो आप आओगे कहां, गूगल टैग मैनेजर। कल हमने गूगल टैग मैनेजर पे अकाउंट बनाया था, तो हम आएंगे गूगल टैग मैनेजर, और यहाँ पे देखो कंटेनर आ रहा है, नाम आ रहा है वेबसाइट का, उसको ले लो। अब हम करेंगे ऐड न्यू टैग, तो ऐड करो और टैग का काम क्या नाम दे दोगे, Facebook पिक्सल लीड, परफेक्ट। अब आओगे टैग कॉन्फ़िगरेशन पे और यहां से लोगे कस्टम एचटीएमएल और कोड को यहां कर दोगे पेस्ट। अब आओगे ट्रिगरिंग। अब ध्यान से देखना, कल वाला जो हमने किया था वो हमने फायर किया था ऑल पेजेस पे। आज वाला जो हम लेंगे वो कहां फायर करेंगे, जस्ट थैंक यू पेज पे। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, वापस आएंगे और करेंगे प्लस और इसका नाम दे दो लीड thank you page trigger, और यहां पे आपको लेना है पेज व्यू, और all page views, some page views. हमें क्या लेना है, सम पेज व्यूज। और ये पेज होस्ट नेम है, आप कर दोगे पेज यूआरएल कंटेन्स को कर दो इक्वल्स, और ये उठाओ यूआरएल कॉपी और यहां पे इसको कर दो पेस्ट और इसको कर दो सेव। बहुत ही आसान। और अब इसको कर दो सेव, फिर से इसे कर दो सबमिट, इसे कर दो पब्लिश, इसे कर दो कंटिन्यू। ठीक है, वापस आ जाओ वर्क स्पेस पे। अब यहां से करो प्रीव्यू। ठीक है, प्रीव्यू हो गया। अब आ जाओ अपनी वेबसाइट पे और इसे करो hard refresh, control F five, refresh हो गया। अब देखो जादू, देखो अब क्या पिक्सल फायर हो रहे हैं, दो पिक्सल। पहला फेसबुक पिक्सल ऑल पेजेस, जो मतलब सारे पेजेस ट्रैक कर रहा है। दूसरा फेसबुक पिक्सल लीड, मतलब जो लीड जनरेट हुई वो। प्लस अब अगर मैं अपने फेसबुक पिक्सल में भी जाऊं तो देखो यहाँ पे लीड आ रहा है, है ना। तो अब दो पिक्सल फायर हो रहे हैं, एकदम परफेक्ट। वापस जाओगे गूगल टैग मैनेजर पे और करोगे लीव प्रीव्यू मोड और इसे करोगे ओके। अब वापस आओगे अपनी वेबसाइट पे और इसे करोगे रिफ्रेश, परफेक्ट हो गया। ठीक, अब यहां कर दो डन। अब यहीं पे देखो क्या काम करना है, सेटिंग्स है, सेटिंग्स, ये देखो सेटिंग्स पे आओ और आ रहा है देखो एक ऑप्शन ओपन इवेंट, नहीं एक सॉरी हाँ ओपन इवेंट सेटअप टूल। वापस एक काम करते हैं, वापस जाते हैं ओवरव्यू में और देखो यहां पे आना है हमें basically test events, not settings, हमें जाना है टेस्ट इवेंट्स। तो हम गए टेस्ट इवेंट्स पे। अब हम यहां से ये चेक कर सकते हैं कि क्या हमारी वेबसाइट पे ट्रैकिंग सही से काम कर रही है नहीं कर रही। तो ये क्या कह रहा है, अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालो। तो ये रहा मेरी वेबसाइट का यूआरएल लिखा और ये कर दिया मैंने ओपन वेबसाइट। अब मैं वेबसाइट पे आया, अब वापस आओ, देखो क्या आ गया, पेज व्यू। मतलब जैसे ही मैं अपनी वेबसाइट पे आया पिक्सल फायर हो गया पेज व्यू, मतलब किसी ने ये पेज देखा, ये इंफॉर्मेशन फेसबुक के पास आ गई। अब मैं वापस आता हूं, ये थैंक यू पेज था मेरा, तो अब मैं खोलता हूं अपना यहाँ पे थैंक यू पेज।
अब मैं वापस आता हूं आप अपने Facebook पे, देखो ऑप्शन क्या आ गया, लीड, लीड आ गया। मतलब जैसे ही कोई इस पेज पे आया क्या इंफॉर्मेशन आ गई, लीड, कि कोई लीड आपका बना, सिंपल। तो ऐसे इंफॉर्मेशन आप ट्रैक कर सकते हो। ये हमने कौन सा पिक्सल बनाया, इवेंट पिक्सल। अब सपोज करो कि मेरी वेबसाइट पे है कॉन्टेक्ट अस पेज, है नहीं पेज अभी मेरे पास, तो मैं एक काम करता हूं, एक पेज बनाता हूं कॉन्टेक्ट अस पेज, और मैं ट्रैक क्या करना चाहता हूं कि एक इवेंट फायर हो जब भी कोई मेरे कॉन्टेक्ट अस पेज पे आए। क्या इवेंट फायर हो, जैसे ही कोई मेरे कॉन्टेक्ट अस पेज पे आए एक इवेंट फायर हो, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूं, एक पेज बना देता हूं, एक नया पेज बनाया मैंने, ऐड न्यू, और इस पेज का नाम लिख दो कॉन्टेक्ट अस, और इसे कर दो पब्लिश, इसे कर दो पब्लिश, और ये रहा लिंक, इस लिंक को यहां कर लो ओपन। अब मैं क्या चाहता हूं, जैसे कोई कॉन्टेक्ट अस पे आए एक नया इवेंट फायर हो जाए। अब मैं अगर यहां जाके देखूं तो देखो एक ही इवेंट फायर हो रहा है, पेज व्यू। अब मैं चाहता हूं एक और इवेंट फायर हो जाए, वो क्या है, कॉन्टेक्ट अस, सिंपल, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, आप वापस जाओगे यहां setup, setup new events, manually add event code, और देखो यहाँ पे कॉन्टेक्ट का होगा कोई ना कोई पिक्सल, ये रहा कॉन्टेक्ट, ये लो, और इसे करो कॉपी, ठीक है। अब इसे हमें पेस्ट करना है, तो क्या करोगे, Google tag manager, add a new tag, और यहाँ पे इसका नाम लिख दोगे फेसबुक पिक्सल कॉन्टैक्ट, ठीक है। टैग कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पे क्या लोगे जी बताओ, कस्टम एचटीएमएल, बिल्कुल आसान। यहाँ पे कोड कर दोगे पेस्ट, अब आओगे ट्रिगर, अब कौन सा पेज हमें चाहिए बताओ, हमें चाहिए ये वाला पेज, तो इस पेज को करोगे कॉपी, वापस आओगे प्लस करोगे प्लस, इसका नाम दे दो कॉन्टेक्ट अस पेज, अब इसे करोगे ट्रिगर, अब करोगे पेज व्यू, आप लोगे सम पेज व्यूज, आप लोगे पेज यूआरएल, आप लोगे इक्वल्स, और आप यहां कर दोगे कोड पेस्ट, और आप करोगे सेव, बहुत ही आसान। और आप करोगे फिर से सेव, आप करोगे सबमिट, और फिर करो पब्लिश, और फिर करो कंटिन्यू। कितना आसान है, ठीक। वर्क स्पेस पे आ जाओ और इसे करो प्रीव्यू।
आ जाओ अपने पेज पे, कॉन्टेक्ट अस कर दो हार्ड रिफ्रेश एक बार, कंट्रोल एफ फाइव। अब देखते हैं क्या पिक्सल फायर हो रहा है, फेसबुक पिक्सल ऑल पेजेस और दूसरा कॉन्टेक्ट। ये देखो लीड पिक्सल क्या ही फायर हुआ, देखो पढ़ो क्या लिखा हुआ है, tags not fired on this page. Lead वाला फायर नहीं हुआ यहाँ पे, क्यों नहीं हुआ? क्योंकि लीड वाला कहाँ फायर होगा, थैंक यू पेज पे, जो कि ये वाला पेज है, नॉट दिस वन। तो इस पे कौन सा फायर होगा, कॉन्टेक्ट। प्लस यहाँ पिक्सल में जाके चेक करोगे तो आ गया कॉन्टेक्ट, हो रहा है फायर, बिल्कुल परफेक्ट। अब इसे कर दो लीव प्रीव्यू मोड और इसे कर दो ओके, ठीक। अब वापस आ जाओ, इसे कर दो रिफ्रेश। तो ये आपने देखा कैसे आप इवेंट पिक्सल लगा सकते हो, ठीक। अब सपोज करो कि आप इवेंट पिक्सल नहीं लगाना चाहते और फिर भी इंफॉर्मेशन ट्रैक करना चाहते हो, ठीक है। आप इवेंट पिक्सल नहीं लगाना चाहते और फिर भी इंफॉर्मेशन ट्रैक करना चाहते हो, तो फिर क्या काम करना है, फिर आप यूज कर सकते हो कस्टम कन्वर्जन, राइट। वो कैसे करोगे, बहुत ही ज्यादा आसान है। वापस आओगे फेसबुक एड अकाउंट में, डन करोगे, ओवरव्यू पे जाओगे और देखो ऑप्शन क्या आ रहा है, क्रिएट कस्टम कन्वर्जन। तो क्लिक करो क्रिएट कस्टम कन्वर्जन और सपोज करो मैं इसके लिए करना चाहता हूं क्रिएट थैंक्स के लिए, तो कॉपी किया और यूआरएल को मैंने कर दिया इक्वल और यहां पे यूआरएल डाल दिया और इसका नाम क्या लिख दिया मैंने, फेसबुक सपोज करो चेकलिस्ट डाउनलोड। कैटेगरी क्या डाल देता हूं, ये है मेरा लीड। इसकी अगर कोई वैल्यू डालनी है तो डाल सकते हो, नहीं डालनी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और कर देते हैं क्रिएट और इसको कर देते हैं डन। सिंपल है। अब देखो यहाँ पे ऑप्शन क्या आ रहा है, कस्टम कन्वर्जन। यहाँ पे आ जाओ, ये देखो आ गया कन्वर्जन, फेसबुक चेकलिस्ट डाउनलोड। अभी दिखा रहा है नो एक्टिविटी, तो वापस आओ, इसको रिफ्रेश करो, हो गया रिफ्रेश। वापस आओ, रिफ्रेश करो, हो गया रिफ्रेश, आ गया। अब सपोज करो सिमिलरली इसके लिए भी बनाना चाहते हो तो कॉपी करो, वापस आओ, क्रिएट कस्टम कन्वर्जन करो, इसको इक्वल्स कर देते हैं, इसको पेस्ट कर देते हैं, इसे लिख देते हैं कॉन्टेक्ट अस, कैटेगरी में लिख देते हैं लीड ही डाल देते हैं चलो, और वैल्यू छोड़ देते हैं और क्रिएट कर देते हैं और इसे कर देते हैं डन। देखो ये आ गया कॉन्टेक्ट अस, नो एक्टिविटी एट। वापस आओ कॉन्टेक्ट अस पे, इसको करो रिफ्रेश, इधर आ जाओ, रिफ्रेश करो, आ गया दोनों एक्टिव, है ना। तो आपने आज के लेसन में सीखा इवेंट पिक्सल कैसे लगा सकते हो, ठीक है, और हमने लगा के देखा, हमने दो तरीके से किया, हम एक तो डायरेक्ट कोड हमने पेस्ट करके देखा, दूसरा हमने क्या किया, हमने कस्टम कन्वर्जन बनाया, राइट। अब आपको करना क्या है आज, तो आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है अपनी वेबसाइट के ऊपर। आप पेजेस बनाओ मल्टीपल और उसमें थ्रू गूगल टैग मैनेजर आप कस्टम कन्वर्जन सेटअप करो। अगर जरूरत पड़े तो इस वीडियो को बार-बार देख लेना, कोई कंफ्यूजन नहीं होगी आपको, ठीक है। तो ये तो हमने लगाया कस्टम कन्वर्जन। अब कल के लेसन में हम क्या करेंगे कि हम इवेंट्स लगाएंगे, किसके लिए, ई कॉमर्स के लिए। ये जो इवेंट्स आपने लगाए ये किसके लिए चल जाएगा, ये चल जाएगा नॉर्मल बिजनेस के लिए, बट ये ई कॉमर्स के लिए नहीं चलेगा। तो कल जो हम लेसन सीखेंगे उसमें हम इवेंट्स लगाएंगे ई कॉमर्स के लिए, ठीक है। और आज का जो लेसन है इसको आप प्लीज प्रैक्टिस करना, इवेंट्स आप लगा के देखना, तभी क्लियरिटी मिलेगी आपको, नहीं तो आपको क्लियरिटी नहीं मिलेगी, ठीक है। Thank you so much.